नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। हिजाब मामले पर सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के वकील की दलील, पगड़ी और किरपान की तरह मुस्लिम लड़कियों को सुरक्षा देता है हिजाब। कर्नाटक के शिक्षण संस्थानों में हिजाब बैन को दी गई है चुनौती। गोवा में कांग्रेस विधायकों के दल बदल के बाद बीजेपी की बड़ी टेंशन। प्रदेश बीजेपी चीफ सदानंद शेठ तनावड़े ने कहा, दिगंबर कामत धोखेबाज, उनकी बगावत के कारण ही गिरी थी 2005 में बीजेपी की सरकार। एससीओ समिट में हिस्सा लेने के लिए उज्बेकिस्तान के समरकंद के लिए रवाना हुए पीएम मोदी। चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ से मुलाकात पर अभी भी सस्पेंस बरकरार। नवंबर में बीसीसीआई के अध्यक्ष बन जाएंगे जय शाह, सौरव गांगुली को बनाया जाएगा आईसीसी का चीफ, बीसीसीआई सोर्सेज के हवाले से खबर। तो ये थी सुर्खियां और अब बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की, जो जुड़ी है सीएम nitish kumar के बड़े ऐलान से। सीएम नीतीश इस वक्त बीजेपी की आंख की बड़ी किरकिरी बने हुए हैं। 2024 में दिल्ली की सत्ता से बीजेपी को दूर करने के लिए नीतीश ने एक बड़ा दांव चल दिया है। क्या नीतीश के दांव से बिखर जाएगी बीजेपी? इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा। इसके साथ ही आपको बताएंगे कैसे bharat jodo yatra ने छुड़ाए बीजेपी के पसीने, क्योंकि यात्रा में हो चुकी है ईडी की एंट्री। बात होगी सीएम हेमंत सोरेन की, जिन्होंने बीजेपी की हवा निकाल दी है, तो वहीं उद्धव ठाकरे ने शिंदे की नींद उड़ा दी है। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों की पूरी जानकारी देंगे हम। तो बढ़ते हैं आगे अपनी बड़ी खबर की ओर। तो दोस्तों, 2024 की जंग काफी दिलचस्प होने वाली है। एक तरफ rahul gandhi अपनी यात्रा से पीएम मोदी के लिए बड़ी चुनौती पेश कर रहे हैं, तो वहीं आज सीएम नीतीश ने 2024 को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया है। नीतीश का मकसद साफ है कि 2024 में दिल्ली की सत्ता में बीजेपी की वापसी नहीं होगी। तो क्या कहा नीतीश ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। बिहार के सीएम nitish kumar ने 2024 को लेकर अपनी तैयारियों को धार देनी शुरू कर दी है। वो अपने आवास पर लगातार बैठकें कर रहे हैं। मंगलवार रात को हुई चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर और सीएम नीतीश की मुलाकात के बाद सियासी चर्चाएं तेज हैं और उससे पहले सोमवार को सीएम नीतीश ने पूर्व राजनयिक पवन वर्मा से भी मुलाकात की थी। खबरें तो ये भी है कि पीके और पवन कुमार आने वाले लोकसभा चुनाव में बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। अब 2024 आम चुनाव को लेकर सीएम नीतीश ने बड़ा ऐलान कर दिया है। उनका कहना है कि देश में गैर बीजेपी सरकार बनने पर सभी पिछड़े राज्यों को विशेष दर्जा दिया जाएगा। दरअसल बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग प्रदेश के सभी दल लगातार कर रहे हैं। nitish kumar जब एनडीए में थे उस समय भी उन्होंने पीएम मोदी के सामने बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग पूरी ताकत के साथ उठाई थी, लेकिन मोदी सरकार ने बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया था। लेकिन अब nitish kumar ने ऐलान कर दिया है कि सभी पिछड़े राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाएगा, जिससे वो भी देश के विकास में बराबरी की हिस्सेदारी कर सकेंगे। नीतीश के इस ऐलान से पूरे देश के चुनावी समीकरण बदल सकते हैं और बीजेपी की मुश्किलें भी बढ़ सकती हैं। दरअसल महागठबंधन में शामिल होने के बाद से ही nitish kumar बीजेपी की परेशानी को लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। मजबूती विपक्षी एकता के साथ ही अब उन्होंने विशेष राज्य के मुद्दे पर भी बीजेपी को घेर लिया है। nitish kumar अभी तक कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi, समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव समेत कई विपक्षी दलों के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। पिछले दिनों अपने दिल्ली दौरे में भी सीएम nitish kumar ने सीपीएम नेता सीताराम येचुरी, सीपीआई नेता डी राजा से उनके कार्यालयों में जाकर मुलाकात की थी। बाद में वो आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से भी मिले थे। इस दौरान दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया भी मौजूद रहे। नीतीश ने हरियाणा के पूर्व सीएम और आईएनएलडी नेता ओम प्रकाश चौटाला से भी गुरुग्राम में मुलाकात की थी। नीतीश की इस कवायद से साफ है कि वो किसी भी कीमत पर अब दिल्ली की सत्ता पर बीजेपी का कब्जा नहीं होने देंगे। ऐसे में नीतीश का सभी पिछड़े राज्यों को विशेष दर्जा देने का ऐलान बीजेपी को बैकफुट पर धकेलने के लिए काफी है। तो क्या नीतीश का ऐलान बदल देगा 2024 के चुनावी नतीजे? हालात तो फिलहाल यही बयां कर रहे हैं, क्योंकि देश की सियासी हवा मोदी के खिलाफ नजर आ रही है। वहीं राहुल की bharat jodo yatra में अब ईडी की एंट्री हो चुकी है। बीजेपी हर हाल में bharat jodo yatra को असफल करना चाहती है, इसलिए अब उसने केंद्रीय एजेंसियों का सहारा लेना शुरू कर दिया है। कांग्रेस की bharat jodo yatra में अब केंद्रीय जांच एजेंसियों की भी एंट्री हो गई है। केंद्रीय एजेंसियां कांग्रेस की यात्रा से आगे निकलती दिखाई दे रही हैं। दरअसल इस समय rahul gandhi के नेतृत्व में चल रही कांग्रेस की bharat jodo yatra केरल में है। केरल में 19 दिन यात्रा चलेगी। इसके बाद 1 अक्टूबर को ये कर्नाटक में प्रवेश करेगी। bharat jodo yatra कर्नाटक में पहुंचती है, उससे पहले ईडी का समन कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के पास पहुंच चुका है। ईडी ने उन्हें पेश होने को कहा है। ईडी के समन पर कांग्रेस भड़क उठी है। खासतौर पर समन की टाइमिंग को लेकर सवाल उठ रहे हैं। समन bharat jodo yatra के बीच में आया है, ऐसे में इस पर कांग्रेस का रुख भी सख्त दिखाई दे रहा है। ईडी के समन को लेकर डीके शिवकुमार ने ट्वीट किया, bharat jodo yatra और विधानसभा सत्र के बीच उन्होंने मुझे फिर से पेश होने के लिए ईडी का समन जारी किया है। मैं सहयोग करने के लिए तैयार हूं, लेकिन इस समन की टाइमिंग और जिस तरह से मुझे प्रताड़ित किया गया है, वे मेरे संवैधानिक और राजनीतिक कर्तव्यों के निर्वहन में आड़े आ रहा है। दरअसल कांग्रेस नेता शुरुआत से ही दावा कर रहे थे कि इस यात्रा से बीजेपी दबाव में दिख रही है, लेकिन वो कांग्रेस के सवालों का जवाब देने की स्थिति में भी नहीं है।
बीजेपी पहले अपने नेताओं से कांग्रेस की यात्रा पर निशाना साधेगी, जब असफल होगी तो केंद्रीय जांच एजेंसियों को आगे बढ़ाएगी। और अब कांग्रेस पीसीसी अध्यक्ष को मिला ईडी का समन कांग्रेस के दावे को सच करता दिख रहा है। दरअसल कर्नाटक में छह से आठ महीने में ही विधानसभा के चुनाव हैं और प्रदेश कांग्रेस ने बीजेपी सरकार के खिलाफ आक्रामक अभियान छेड़ रखा है, जिससे बीजेपी की सरकार मुश्किल में दिखाई दे रही है। बीते दिनों कांग्रेस ने कर्नाटक में भ्रष्टाचार के विरोध में 40 प्रतिशत सरकार, भाजपा का मतलब भ्रष्टाचार शीर्षक से एक अभियान शुरू किया था। डीके शिवकुमार ने 40 परसेंट कमीशन गवर्नमेंट पर एक अभियान गीत भी जारी किया था। वैसे कांग्रेस ये पहले ही कह चुकी है कि bharat jodo yatra से डरी बीजेपी ईडी का इस्तेमाल जरूर करेगी, क्योंकि जब बीजेपी हारती है तो उसे ईडी की याद आती है। याद तो झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को भी राज्यपाल रमेश बैस की आ गई है। तभी आज सोरेन ने राज्यपाल बैस से मुलाकात की। तो क्या है इस मुलाकात के सियासी मायने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
झारखंड की सत्ता पर लंबे समय से बीजेपी की नजर है और वो महाराष्ट्र की तरह यहां की सत्ता भी हथियाने के सपने सजा रही थी, लेकिन सीएम सोरेन की सतर्कता और सूझबूझ से बीजेपी के मंसूबे कामयाब नहीं हो सके। इतना ही नहीं, विधानसभा में विश्वास मत हासिल करने के बाद झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार के ऊपर से बहुमत का संकट तो टल गया है, लेकिन सीएम कुर्सी को लेकर अभी तक स्थिति साफ नहीं हो सकी है, जिसको लेकर अभी तक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को राज्यपाल के फैसले का इंतजार है। चुनाव आयोग ने तो अपना आदेश बता दिया है, लेकिन राजभवन से कोई औपचारिक ऐलान नहीं किया गया। इसी वजह से एक बार फिर हेमंत सोरेन ने राज्यपाल से मुलाकात की है और इस मुलाकात के दौरान उन्होंने राज्यपाल को एक चिट्ठी भी सौंपी है। राज्यपाल से हुई मुलाकात के बाद सोरेन ने ट्वीट कर कहा, आज राजभवन में माननीय राज्यपाल रमेश बैस जी से मुलाकात कर राज्य में पिछले तीन सप्ताह से ज्यादा समय से उत्पन्न अनापेक्षित और दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियों की अनिश्चितता को दूर करने के लिए पत्र सौंपा, जिससे इस भ्रम की स्थिति में भाजपा की तरफ से किए जा रहे अनैतिक प्रयास से उसे रोका जा सके। उन्होंने इस ट्वीट के साथ उस चिट्ठी की कॉपी भी साझा की। साथ ही उन्होंने अपने ट्वीट में बीजेपी पर निशाना साधते हुए अफवाहें फैलाने का गंभीर आरोप भी लगाया। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब राज्यपाल से जल्दी फैसला सुनाने का आग्रह किया गया हो। इससे पहले भी राज्य के कई विधायक राज्यपाल से मिलने पहुंचे थे। उस दौरान भी उन्होंने एक दो दिन में फैसला सुनाने का आश्वासन दिया था, लेकिन अभी तक मामला लटका हुआ है। उसके बाद जब रमेश बैस दिल्ली दौरे से वापस लौटे, उस समय भी उम्मीद थी कि अब फैसला आ सकता है, लेकिन अभी तक मामला लटकाया गया है। ऐसे में झारखंड सरकार का आरोप है कि मामले को जानबूझकर बीजेपी के इशारे पर लटकाया जा रहा है।
झारखंड में सीएम सोरेन के दांव से बीजेपी बेदम नजर आ रही है, तो वहीं महाराष्ट्र में उद्धव के वार से सीएम शिंदे बेहाल हो गए हैं। बीएमसी चुनाव से पहले बीजेपी और शिंदे बैकफुट पर हैं। लाखों करोड़ों के प्रोजेक्ट गुजरात शिफ्ट होने के बाद महाराष्ट्र की जनता भी शिंदे के खिलाफ हो गई है। देखते हैं ये रिपोर्ट। महाराष्ट्र में जल्द बड़ा सियासी तूफान आने वाला है। राज्य की शिंदे बीजेपी सरकार इस वक्त विपक्ष के निशाने पर है। शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस ने बीजेपी और शिंदे गुट के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है।
विपक्ष सबसे ज्यादा आक्रामक मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे पर है। शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना के संपादकीय में कहा है कि वेदांत फॉक्सकॉन डील को महाराष्ट्र से गुजरात में बहुत ही आसान तरीके से भेजा गया। इसके लिए बीजेपी ने एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री पद दिया है। वेदांता और फॉक्सकॉन प्रोजेक्ट के महाराष्ट्र से गुजरात जाने पर सियासत तेज है। शिवसेना का कहना है, ये हमारा आरोप नहीं बल्कि विश्वास है। जिस तरह से फडणवीस ने अंतर्राष्ट्रीय वित्त केंद्र को मुंबई से गुजरात भेजा, उसी तरह एकनाथ शिंदे ने फॉक्सकॉन वेदांत सौदे को गुजरात जाने की अनुमति दी है। कल वो मुंबई को भी भेज देंगे। फॉक्सकॉन सिर्फ शुरुआत है। फॉक्सकॉन डील काफी सरल तरीके से हुई। ये स्पष्ट है कि भाजपा ने एकनाथ शिंदे से कहा कि उन्होंने उन्हें मुख्यमंत्री बनाया है, उनके विधायकों को करोड़ों दिए हैं, अब आप महाराष्ट्र की तिजोरी की चाबी हमें सौंप दीजिए। इस मामले में उद्धव को राज ठाकरे का समर्थन भी मिल रहा है, जिस पर उद्धव ने कहा कि अच्छा है कि उन्होंने चिंता व्यक्त की है, लेकिन अपराधी उनका दोस्त यानी बीजेपी है। शिवसेना ने कहा कि महाराष्ट्र के विकास के सभी इंजन अब गुजरात की ओर रुख करेंगे। आपको बता दें कि राज ठाकरे ने इस डील के गुजरात जाने पर जांच की मांग की है। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री आदित्य ठाकरे ने बुधवार को कहा था, एकनाथ शिंदे ने न केवल हमारे 40 विधायकों को बल्कि महाराष्ट्र की बड़ी परियोजनाओं को भी गुजरात लेकर चले गए। हमारे राज्य में 2 लाख करोड़ रुपए और 1 लाख रोजगार के अवसरों के नुकसान के लिए कौन जिम्मेदार है। आदित्य ठाकरे ने शिंदे सरकार पर एक और बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र के हाथ से वेदांत फॉक्सकॉन परियोजना ही नहीं बल्कि ड्रग पार्क परियोजना भी चली गई है। शिंदे और बीजेपी गठबंधन सरकार के सितारे इस वक्त गर्दिश में हैं, तो वहीं उद्धव की किस्मत का सितारा चमकने वाला है। लेकिन यूपी में योगी सरकार के सितारे भी कुछ ठीक नहीं चल रहे हैं। राज्य में बढ़ते अपराध ने विपक्ष को योगी सरकार पर हमला करने का मौका दे दिया है। विपक्ष की माने तो योगी राज में बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। यूपी एक बार फिर दहल उठा है। इस बार भी बेटियों को निशाना बनाया गया है और ये दोनों बेटियां भी दलित हैं। यूपी के लखीमपुर खीरी में दो सगी बहनों के शव पेड़ से लटके मिले, जिसके बाद इलाके में सनसनी फैल गई। यूपी पुलिस ने इस मामले में छह लोगों को गिरफ्तार करने का दावा किया है। उधर इस घटना के बाद से तनाव का माहौल है। गुस्साए लोगों ने आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर सड़क पर कई घंटों तक जाम लगाया। तनाव को देखते हुए इलाके में भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। इस घटना पर rahul gandhi ने भी चिंता जाहिर की है। उन्होंने लिखा है, लखीमपुर में दिन दहाड़े दो नाबालिग दलित बहनों के अपहरण के बाद उनकी जान लेना बेहद विचलित करने वाली घटना है। बलात्कारियों को रिहा करवाने और उनका सम्मान करने वालों से महिला सुरक्षा की उम्मीद की भी नहीं जा सकती। हमें अपनी बहन बच्चियों के लिए देश में एक सुरक्षित माहौल बनाना ही होगा। राहुल के साथ साथ कांग्रेस की महासचिव priyanka gandhi ने भी इसको लेकर चिंता जताई है। उन्होंने लिखा है कि लखीमपुर में दो बहनों की जान लेने की घटना दिल दहला देने वाली है। परिजनों का कहना है कि उन लड़कियों का दिन दहाड़े अपहरण किया गया था। रोज अखबारों व टीवी में झूठे विज्ञापन देने से कानून व्यवस्था अच्छी नहीं हो जाती।
आखिर उत्तर प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ जघन्य अपराध क्यों बढ़ते जा रहे हैं? वहीं यूपी के मुख्य विपक्षी पार्टी सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने पुलिस और कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि निघासन पुलिस थाना क्षेत्र में दो दलित बहनों को अगवा करने के बाद उनकी जान लेना और उसके बाद पुलिस पर पिता का ये आरोप बेहद गंभीर है कि बिना पंचनामा और सहमति के उनका पोस्टमार्टम किया गया। लखीमपुर में किसानों के बाद अब दलितों पर जुल्म, हाथरस की बेटी के साथ हुई जघन्य घटना की पुनरावृत्ति है। प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर योगी सरकार सवालों के घेरे में है। वहीं इस पूरे मामले पर बीएसपी प्रमुख मायावती ने भी प्रदेश की कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं। लखीमपुर खीरी में हुई इस घटना ने सीएम योगी के दावों की पोल खोल दी है। और अब बात कर लेते हैं गुजरात की। गुजरात में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव हैं। इन चुनावों को लेकर राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। तो वहीं गुजरात की बीजेपी सरकार ने फिर से सत्ता हासिल करने के लिए एक बड़ी घोषणा की है। तो क्या है ये घोषणा, देखते हैं ये रिपोर्ट। पहले खेल स्टेडियम पीएम मोदी के नाम और अब शिक्षण संस्थान का नाम पीएम मोदी के नाम पर करने की तैयारी शुरू हो गई है। मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम का नाम तो डेढ़ साल पहले ही बदलकर पीएम मोदी के नाम पर किया जा चुका है और अब अहमदाबाद के एलजी मेडिकल कॉलेज का नाम पीएम मोदी के नाम पर रखे जाने की तैयारी हो गई है। अहमदाबाद नगर महापालिका यानी एएमसी ने अहमदाबाद के एलजी मेडिकल कॉलेज का नाम बदलने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसका नाम अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर होगा। मेडिकल कॉलेज का नाम बदलने को लेकर प्रस्ताव बना था, जिसे नगर निगम की स्टैंडिंग कमेटी मीटिंग में रखा गया और चर्चा के बाद इसे मंजूर कर लिया गया। अब आगे का प्रोसेस शुरू होगा और ये मेडिकल कॉलेज के कुछ दिनों बाद नरेंद्र मोदी के नाम पर जाना जाएगा। इस कॉलेज की स्थापना 2009 में हुई थी। इसके रखरखाव का जिम्मा एएमसी के मेडिकल एजुकेशन ट्रस्ट के पास है। एएमसी पर लंबे वक्त से बीजेपी का कब्जा है। देश में शायद ये पहला मौका होगा जब किसी पीएम के कुर्सी पर रहते हुए उनके नाम पर किसी मेडिकल कॉलेज का नाम रखा जा रहा हो। एलजी मेडिकल कॉलेज को एएमसी संचालित करती है। ये कॉलेज अहमदाबाद के मणिनगर में है। मणिनगर कभी पीएम मोदी का विधानसभा क्षेत्र हुआ करता था। वो यहाँ से तीन बार विधायक बने और सीएम भी बने। दरअसल गुजरात में अगले महीने विधानसभा चुनाव का ऐलान हो जाएगा। उससे पहले बीजेपी राज्य में बहुत कुछ बदलने की कोशिश में जुटी है। ऐसे में पीएम मोदी के नाम पर मेडिकल कॉलेज का नाम रखने के मुद्दे पर कांग्रेस ने तंज कसा है। कांग्रेस नेताओं ने कहा है कि बीजेपी को चुनाव में हार का डर सता रहा है, इसलिए पीएम मोदी के नाम पर जल्दबाजी में संस्थानों का नाम किया जा रहा है। और बुलेटिन के आखिर में बात नए सीजेआई के बनाए सिस्टम पर उठ रहे सवालों की। सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने चीफ जस्टिस उदय उमेश ललित की ओर से लाए गए केसों की लिस्टिंग के नए सिस्टम पर नाखुशी जाहिर की है। यूयू ललित ने नए सिस्टम की शुरुआत की है, जिससे सालों से लंबित केसों को तेजी से निपटाया जा सके। लेकिन अदालत की एक बेंच ने एक केस की सुनवाई के दौरान इस सिस्टम से नाखुशी जताई है।
Supreme court chief justice U U Lalit ने केसों की लिस्टिंग में नया मैकेनिज्म बनाया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जज दो अलग अलग शिफ्टों में काम कर रहे हैं। नए सिस्टम में हर सप्ताह सोमवार और शुक्रवार को 30 जज दो अलग अलग ग्रुप में बैठते हैं। हर ग्रुप 60 अलग अलग केसों की सुनवाई कर रहा है। इनमें नई दायर होने वाली पीआईएल भी शामिल है। इस मैकेनिज्म के तहत ये भी तय हुआ है कि हर मंगलवार, बुधवार और गुरुवार को तीन जजों की बेंचें बैठेंगी। इनकी ओर से सालों पुराने केसों की दोपहर एक बजे तक सुनवाई की जाएगी। इस मैकेनिज्म के सहारे लगभग दो सप्ताह में करीब 5000 मामलों का निपटारा सुप्रीम कोर्ट कर चुका है। कुल तेरह वर्किंग डेज में शीर्ष अदालत ने 3500 विविध मामलों को निपटाया है। इसके अलावा नियमित सुनवाई वाले 250 केसों और 1200 ट्रांसफर मामलों की सुनवाई पूरी हुई है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की ही एक बेंच ने इस मैकेनिज्म पर सवाल उठा दिए हैं। जस्टिस संजय किशन कौल और अभय ओका की बेंच ने एक केस की सुनवाई के दौरान कहा, नया लिस्टिंग सिस्टम मामलों की सुनवाई के लिए पर्याप्त समय नहीं देता है, जैसा कि मौजूदा मामले में हो रहा है, क्योंकि दोपहर के सेशन में कई मामले लंबित हैं। दरअसल जस्टिस कौल और जस्टिस ओका की बेंच नागेश चौधरी बनाम उत्तर प्रदेश राज्य मामले की सुनवाई कर रही थी और इसी मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने ये टिप्पणी कर दी और सुनवाई को 15 नवंबर तक के लिए टाल दिया। ये टिप्पणी चीफ जस्टिस यूयू ललित को भी चिंता में डाल सकती है, क्योंकि नया मैकेनिज्म उनके नेतृत्व में ही तैयार किया गया है, जिसे पूर्व चीफ जस्टिस एनवी रमन के रिटायर होने के बाद तैयार किया गया था। जस्टिस रमन ने भी रिटायरमेंट के बाद कहा था कि वकील बार बार शिकायत करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए नई याचिकाएं लिस्ट नहीं हो पाती हैं। उन्हें मलाल है कि वो अपने कार्यकाल में इस पर ध्यान नहीं दे सके। नए सीजीआई शायद इसका ख्याल रखेंगे और सीजीआई यूयू ललित ने भी शायद इसी बात का ख्याल रखते हुए नया मैकेनिज्म तैयार किया था, लेकिन अब साथ ही जज ही इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।